दोस्तों स्टार्ट एग्ज़ाम में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप लोगों के लिए करंट अफेयर का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ। दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं योजनाओं के बारे में। मैं आप लोगों के लिए 1 जनवरी से 10 अक्टूबर 2018 तक की सभी योजनाओं के बारे में बात करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये सभी एग्जामों में पूछा जाता है। अब जैसे कि RPF और ssc gd और यूपी police है तो इनमें ये महत्वपूर्ण योजनाएँ पूछी जाएंगी। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट यूपी police की भी योजनाएं हैं, मतलब जो उत्तर प्रदेश से संबंधित है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और मैंने इसे बनाने में बहुत मेहनत की है, तो देखते हैं आपके एग्ज़ाम में कितनी हेल्पफुल रहती है। तो दोस्तों Channel को subscribe करना ना भूलें और शेयर करें, लाइक करें वीडियो को। चलिए हम अब बात करते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए 1 जनवरी 2018 से 10 अक्टूबर 2018 तक की 59 महत्वपूर्ण योजनाओं को इकट्ठा एक साथ आप लोगों को बताऊंगा। आज ये वीडियो कुछ ज़्यादा लंबी हो सकती है, पर लेकिन आज मैं 59 महत्वपूर्ण योजनाओं को इसी वीडियो में ख़त्म कर दूंगा। तो दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसे देखना ना भूलें। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहूँगा कि जिस भाई ने मेरे चैनल subscribe नहीं किया है वो Channel को subscribe कर ले और बेल आइकन पर प्रेस कर कर सभी नोटिफिकेशन को प्राप्त करें। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं। पहला क्वेश्चन नंबर एक, किस राज्य में मुख्यमंत्री युवा नेस्तम योजना शुरू की गई है? तो दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कि किस राज्य में मुख्यमंत्री युवा नेस्तम योजना शुरू की गई है, तो इसका आंसर है दोस्तों आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों अब मैं आप लोगों को इसके बारे में बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों जब ये योजना नेस्तम योजना जो शुरू की गई ये 2 अक्टूबर गांधी जयंती की पूर्व संध्या पर की गई। अब ये भी पूछा जा सकता है कि इसका शुभारंभ किसने किया, तो ये किया है एन चंद्रबाबू नायडू ने। और ये भी पूछा जा सकता है कि कहाँ से किया गया है, तो ये किया गया है अमरावती से। तो दोस्तों यह योजना युवा नेस्तम योजना आंध्र प्रदेश में एन चंद्रबाबू नायडू के द्वारा अमरावती में शुरू की गई है। उसके बाद हम नेक्स्ट योजना के बारे में चलते हैं। हवाई अड्डों पर विमान यात्रियों को उपलब्ध कराई जाने वाली बायोमेट्रिक आधारित डिजिटल प्रोसेसिंग सेवा किस आधारित डिजिटल प्रोसेसिंग सेवा की किस नीति को जारी कर दी गई है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यह डीजी यात्रा प्लेटफॉर्म एक नीति है जो जारी की गई है। मैं आप लोगों को इसके बारे में बताता हूँ। डीजी यात्रा प्लेटफॉर्म फरवरी 2019 के अंत तक शुरू हो जाएगी। सबसे पहले यह बेंगलुरु और हैदराबाद के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर पायलट स्तर पर शुरू की जाएगी। उसके बाद यह अप्रैल 2019 तक कोलकाता, वाराणसी, पुणे, विजयवाड़ा हवाई अड्डों पर भी उपलब्ध होगी।
तो चलिए उसके बाद हम बात करते हैं, भारतीय रेलवे ने पहले चरण में मेल एक्सप्रेस ट्रेन के 140 रैंक को अपग्रेड करने के लिए अपनी किस परियोजना को लॉन्च किया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, आप RPF रेलवे का पेपर देने जा रहे हैं तो उसकी योजना आप लोगों से पूछी जा सकती है। तो इसका आंसर होगा दोस्तों उत्कृष्ट ही एक परियोजना है जो इन्होंने लॉन्च की है। इस योजना में होगा क्या? इस योजना में होगा मतलब जो जैसा कि आपका जो वो है, जो फास्ट ट्रेन मतलब जो फर्स्ट एसी वाली जो ट्रेन है उनमें आप लोगों को एलईडी पैनल, फ़ोटो फ्रेम, बड़े बोतल आकार के नए प्रकार और बड़े दर्पण उसमें लगाए जाएंगे और उसमें ब्रेन साइनेज और रात में चमकने वाले स्टिकर भी लगेंगे। मतलब आप लोगों की ट्रेन में जो आपका स्वच्छ रेल शौचालय मतलब जो शौचालय की सुविधा होगी और जो आपकी एलईडी यानी कि रोशनी की जो सुविधा होगी वो बहुत ज़्यादा सही कर दी जाएगी। तो उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत कितने किफ़ायती घरों को मंजूरी दे दी? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, की है बहुत इंपॉर्टेंट वो है योजना है। इसमें गरीबों, शहरी गरीबों और ग्रामीण गरीबों को घर प्रदान किया जाता है। तो इसमें हम बात करते हैं यहाँ पर छः लाख छब्बीस हज़ार चार सौ अट्ठासी घर यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर निर्माण को मंजूरी दी गई है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि उत्तर प्रदेश को कितने दिए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर उत्तर प्रदेश को सबसे अधिक यानी कि अगर यूपी पुलिस में क्वेश्चन पूछा गया प्रधानमंत्री आवास योजना से तो पूछ सकता है कि कितने दिए गए हैं, तो दो लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ सेवेंटी नाइन घरों को मंजूरी दी गई है उत्तर प्रदेश, और ये उत्तर प्रदेश में मतलब ये सभी राज्यों में सबसे ज़्यादा है। अब प्रधानमंत्री आवास योजना में कुल कितने राज्य हैं? तो ये हैं ग्यारह राज्यों को सम्मिलित किया गया है जिसमें ये छः लाख छब्बीस हज़ार चार सौ अट्ठासी घर बनेंगे। और यह मंजूरी अड़तीसवीं बैठक मतलब केंद्रीय मंजू केंद्रीय मंजूरी और निगरानी समिति की अड़तीसवीं बैठक के दौरान निर्णय लिया गया। उसके बाद देखिए दोस्तों, चलिए हम अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। किस वित्त मंत्रालय के नहीं वित्त मंत्रालय के वित्तीय सेवा विभाग और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने वित्तीय समावेश पहल के तहत संयुक्त रूप से किस मोबाइल ऐप का विकसित विकास किया है? तो दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा, जब रेलवे एलपी और ग्रुप डी के पेपर थे तो बहुत ज़्यादा मोबाइल ऐप के बारे में पूछा गया था। तो यहाँ पर दोस्तों किया गया है जनधन दर्शक का। उसके बाद देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्य में सत्तावन लाख परिवारों को कवर करते हुए कहाँ से प्रधानमंत्री कहाँ से जन आरोग्य योजना आयुष्मान, जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत शुरू की? तो इसका दोस्त आंसर है झारखंड के रांची में। मतलब जो आयुष्मान योजना है वो आपका झारखंड के रांची से शुरू की गई है और उसमें कितने लाख परिवारों को जोड़ा जोड़ा गया है? सत्तावन लाख परिवारों को जोड़ा गया है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य smart e public distribution system पेश करने वाला उत्तर पूर्व भारत में पहला राज्य बन गया है? तो इसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश।
Arunachal Pradesh e public distribution पेश करने वाला उत्तर पूर्व भारत का प्रथम राज्य बन गया है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, तेईस अन्य राष्ट्रों के साथ भारत ने हिंद महासागर में एक प्रमुख सुनामी मार्क ड्रिल में भाग लिया, वह कौन सा है? तो दोस्तों वह है आई ओ वेव अट्ठारह। उसके बाद देखिए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि विश्व के सबसे बड़े ओपन इनोवेशन मॉडल के तृतीय संस्करण smart India hackathon 2019, smart India hackathon 2019 का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो देखिए दोस्तों यह नई दिल्ली में किया गया है। तो इससे कई रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। सबसे पहला के तृतीय संस्करण स्मार्ट इंडिया हैकथॉन, मतलब जो स्मार्ट इंडिया हैकथॉन 2019 है ये उसका कौन सा संस्करण है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ? तो आंसर होगा तृतीय। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि किसने इसे वो किया है, तो क्या है विकास, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने, और ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है नई दिल्ली में। उसके बाद चलिए हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में किस नीति को मंजूरी प्रदान की गई। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती से के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश प्रसंस्करण निर्यात नीति 2018 से 23। तो इस नीति को मंजूरी केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दी है। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने किस योजना को बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद भी जारी रखने के लिए स्वीकृति प्रदान की है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, तो दोस्तों इसका आंसर है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद भी जारी रखने के लिए मंजूरी मिल गई है। तो उसके बाद देखिए हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा भारत और दक्षिण कोरिया के बीच में समझौता ज्ञापन को मंजूरी प्रदान की गई है। तो दोस्तों क्वेश्चन इसमें थोड़ी लाइन में गड़बड़ी हो गई है, यहाँ पर ही दो दो बार लिखा हुआ है, मैं आपको लोगों को ये सही पढ़कर बता देता हूँ। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा दक्षिण कोरिया और भारत के बीच एक समझौता पर समझौता ज्ञापन पर मंजूरी मिली है, तो वो समझौता क्या है? तो देखिए उस समझौते का नाम है कारोबार निदान। ठीक है दोस्तों, तो पूछा जा सकता है कारोबार निदान किस किस देशों के बीच चलाया गया है, तो ये भारत और दक्षिण कोरिया के मध्य चलाया गया है। उसके बाद देखिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने त्रिपुरा अगरतला हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो इसका आंसर है महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर हवाई अड्डा अगरतला। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि हाल ही में जिस भी चीज़ों का नाम बदला जाता है वो एग्जाम में ज़रूर आते हैं। उसके बाद देखिए कोयला क्षेत्र में पारदर्शिता और नैतिकता लाने के उद्देश्य से कोयला चोरी पर रोक लगाने हेतु सैटेलाइट आधारित मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ना कि कहीं ना कहीं रेलवे से भी अटैच है। तो इसका आंसर है दोस्तों Khan Prahari. Khan Prahari mobile app launch किया गया है। तो उसके बाद देखिए विद्युत मंत्री आर के सिंह ने उत्पाद को उत्पादन को मतलब उत्पादों को बिजली भुगतान में पारदर्शिता लाने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर है प्राप्ति ऐप। प्राप्ति ऐप का प्राप्ति ऐप को लॉन्च किया गया है बिजली बिजली के लिए, मतलब बिजली में धांधलेबाजी ना हो तो उसके लिए प्राप्ति ऐप लॉन्च किया गया है। उसके बाद देखिए सरकारी काम में तेजी और पारदर्शिता लाने के उद्देश्य से किस राज्य ने पूरे प्रदेश में ई ऑफिस व्यवस्था लागू की है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश पुलिस से बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये व्यवस्था उत्तर प्रदेश में ही लागू की गई है। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किन दो स्थलों को जोड़ने वाले 135 किलोमीटर लंबी छः लाइन के ईस्टर्न पेरिफेरल पेरिफेरल एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किया गया है। दोस्तों इसमें ये क्वेश्चन में थोड़ी बार बार चीज़ें रिपीट हो गई हैं, तो यहाँ से देखिए छः लाइन के ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस वे का उद्घाटन सबसे लास्ट में देखिए का उद्घाटन किया गया है। तो इसका आंसर है कुंडली से पलवल तक। उसके बाद देखिए किस देश के प्रधानमंत्री ने नई दिल्ली में क्लीन एयर इंडिया अभियान की शुरुआत की? तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछा जा सकता है क्योंकि यहाँ पर बाहर के जो प्रधानमंत्री थे वो भारत आए और उन्होंने एयर इंडिया अभियान की शुरुआत की। कहाँ पर की है? नई दिल्ली में की है। और वह कहाँ के थे? तो वे थे नीदरलैंड के प्रधानमंत्री। उनका नाम भी पूछा जा सकता है और उससे संबंधित जैसे कि मुद्रा, वहाँ की राजधानी भी पूछी जा सकती है। उसके बाद देखिए किस राज्य सरकार ने जिसने राज्य के छात्रों के कैरियर मार्गदर्शन हेतु हम छू लेंगे आसमां योजना का शुभारंभ किया है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि हम छू लेंगे आसमां किस का योजना कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश में। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर पाकलदुल पन बिजली परियोजना का शुभारंभ किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट है। पाकलदुल पन बिजली परियोजना है ये, ये जम्मू कश्मीर में इसका शुभारंभ प्रधानमंत्री मोदी द्वारा किया गया है। उसके बाद देखिए आठ मई विश्व थैलेमिया दिवस, आठ मई विश्व थैलेमिया दिवस मतलब जो आपका थैलेमिया दिवस होता है वो आठ मई को मनाया जाता है। और इसमें इस पर जीवन रक्षक ऐप का शुभारंभ किस राज्य ने किया? मतलब आठ मई विश्व थैलेमिया दिवस पर जीवन रक्षक ऐप का शुभारंभ किस राज्य ने किया? तो ये क्या है? हिमाचल प्रदेश ने। उसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश लोक निर्माण विभाग द्वारा प्रादेशिक स्तर पर स्वच्छता अभियान का शुभारंभ किया गया, इसका मुख्य विषय क्या था? मतलब यहाँ पर आप लोगों से थीम पूछी गई है, तो उत्तर प्रदेश पुलिस से बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हम बात करते हैं। तो यहाँ पर है मेरा कार्यालय, मेरी सड़क और मेरा सार्वजनिक स्थल, तो इसकी थीम यह थी, यह थी। उसके बाद देखिए किस राज्य द्वारा मेरा गांव स्वस्थ गांव अभियान चलाया गया है? तो दोस्तों अभियानों से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो अभियान चलाया गया है तो किस किस राज्य ने चलाया गया है? तो ये चलाया गया है राजस्थान ने। उसके बाद देखिए वह राज्य जहां जलाशयों के पुनरुत्थान हेतु एक महीने से चलाए जाने वाली सुजला सूफिया अभियान का आयोजन किया गया है। तो पूछा जा सकता है किस राज्य में सुजला सूफिया अभियान चलाया गया है? तो ये चलाया गया है गुजरात में। पूछा जा सकता है सुजला सूफिया अभियान किससे संबंधित है? तो यह है जलाशयों के पुनरुत्थान हेतु।
उसके बाद देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा में 330 मेगावाट की किस परियोजना का उद्घाटन किया? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या है? किशनगंगा पन बिजली परियोजना का। तो दोस्तों यहाँ से कई क्वेश्चन बनेंगे। पूछा जा सकता है किशनगंगा पन बिजली परियोजना कितने मेगावाट की परियोजना है? तो वो है 330 मेगावाट की। पूछा जा सकता है कहाँ पर है? तो वह है जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा में। पूछा जा सकता है उसका उद्घाटन किसने किया है? तो उसका उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। उसके बाद देखिए, वह राज्य जहाँ के मुख्यमंत्री ने छात्रा परिवहन सुरक्षा योजना की घोषणा की, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, हरियाणा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रारंभ किए गए राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान किस अवधि तक शुरू किया गया? तो इसकी अवधि है दोस्तों एक अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2022 के बीच तक। उसके बाद देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के अवसर पर कहाँ पर राष्ट्रीय ग्रामीण स्वराज अभियान का शुभारंभ किया गया? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वराज अभियान कहाँ शुभारंभ किया गया? तो मांडला के मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के मांडला में इसका आयोजन किया गया है। भारत विमानन प्राधिकरण को किस देश की पहली महिला फायर फाइटर नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका डिफेंस क्वेश्चन है। तो तान्या सान्याल कोलकाता को यह नियुक्त किया गया है फायर फाइटर। पूछा जा सकता है कि फायर फाइटर के नाम से कौन नियुक्त है, यानी कि फायर फाइटर कौन है? तो वह है तान्या सान्याल, कोलकाता को, वो कोलकाता से हैं, नियुक्त किया गया है। उसके बाद देखिए, किस राज्य द्वारा प्रवासी पेंशन योजना का शुभारंभ किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, केरल। अभी केरल में वो बाढ़ भी आई थी तो उससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, और केरल में वो एक वायरस भी फैल गया था, उससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद देखिए, वह राज्य जिसने अप्रैल 2018 में घोषणा की कि वह राज्य मजदूरों के बच्चों को पहली कक्षा से लेकर पीएचडी तक की शिक्षा का खर्च उठाएगा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो ऐसा करने वाला पहला राज्य है मध्य प्रदेश। उसके बाद देखिए, विदेश मंत्री सुषमा स्वराज द्वारा इंडिया हैबिटेट सेंटर नई दिल्ली में मानव संसाधन विकास मंत्रालय के किस पोर्टल का शुभारंभ किया गया है? मतलब जो ये पोर्टल है स्टडी इन इंडिया, इसका उद्घाटन सुषमा स्वराज विदेश मंत्री जी ने किया है और ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय का पोर्टल है। उसके बाद देखिए, नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली की भारत यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच हुई तीन महत्वपूर्ण समझौते में से सबसे महत्वपूर्ण समझौता रेल बिछाना था। यह रेल लाइन किन दो शहरों के बीच बिछेगी? दोस्तों दूसरे देश के साथ जो समझौते होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाने के चांसेस बने रहते हैं। तो चलिए, इसका आंसर है रक्सोला भारत और काठमांडू नेपाल। मतलब रक्सोला से काठमांडू के बीच ये रेलवे लाइन बिछाई जाएगी। उसके बाद देखिए, वह नदी जिस पर बने उड़ीसा के दूसरे सबसे लंबे नदी पुल का उद्घाटन मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किया है। तो दोस्तों ईब नदी, तो आप लोगों को पता लग गया होगा कि ईब नदी नंबर एक उड़ीसा में है और उस पर दूसरा सबसे लंबे नदी पुल बनाया गया है और उसका उद्घाटन मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किया गया है।
उसके बाद देखिए, नई दिल्ली में संपन्न सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा मंच मंत्री स्तरीय की बैठक का विषय क्या था? दोस्तों विषय आप लोगों से थीम जरूर पूछी जाती है, जो मोह ये ये तो अपने इंडिया में ही हुआ है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, इसे आप लोग ध्यान से पढ़िए। तो वो थीम थी the future of global the future of global energy security translation technology trade and investment. उसके बाद देखिए, भारत और बांग्लादेश के बीच 9 अप्रैल 2018 को हुए एक समझौते के तहत किन दो स्थानों के बीच में एक सौ उनतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर लंबी तेल पाइपलाइन का निर्माण समझौता हुआ? तो दोस्तों ये भारत और बांग्लादेश के बीच है, तो यह है सिलीगुड़ी से पार्वतीपुर तक। उसके बाद देखिए, भारतीय स्कूलों में छात्रों और युवाओं और गर्भवती महिलाओं में विटामिन डी की कमी को देखते हुए भारतीय खाद्य संरक्षण एवं मानक प्राधिकरण ने किस प्रोजेक्ट को शुरू किया है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्रोजेक्ट धूप शुरू की गई है और इसमें आप लोगों का जो सुबह के सुबह के समय जो परेड की जाती है, अब वो सुबह ना कर दोपहर ग्यारह बजे करने के लिए भी आग्रह किया गया है। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए, उत्तर प्रदेश में गंगा नदी के तट पर सत्ताईस जिलों में गंगा हरितिमा योजना की शुरू की गई। मुख्यमंत्री आदित्य योगीनाथ ने कहाँ से की है ये योजना शुरू? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस से बहुत इंपॉर्टेंट है और वाकई में मतलब ये जो गंगा हरितिमा योजना है ये आपका हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। तो ये की गई है दोस्तों संगम इलाहाबाद से। इसमें पूछा जा सकता है कि गंगा हरितिमा योजना के तहत कितने जिलों को शामिल किया गया है? तो सत्ताईस जिलों को शामिल किया गया है। उसके बाद भारत सरकार के गृह मंत्रालय द्वारा किस राज्य में अफस्पा कानून को हटा लिया गया है? दोस्तों अफस्पा कानून को मेघालय से हटा लिया गया है। और इसके साथ ही मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जब मेघालय से अफस्पा कानून को हटाया गया तो अरुणाचल प्रदेश से भी आंशिक रूप से अफस्पा कानून को हटाया गया है। चलिए हम बात करते हैं। उसके बाद है कहाँ पर नेतवार मोरी जल विद्युत परियोजना का शिलान्यास केंद्रीय ऊर्जा राज्य मंत्री श्री आर के सिंह द्वारा किया गया। तो दोस्तों इसका आंसर है उत्तरकाशी उत्तराखंड में। उसके बाद देखिए, वह राज्य जिसने 21 मार्च 2018 को कटहल को अपना आधिकारिक फसल घोषित किया, फल घोषित किया, फसल नहीं फल घोषित किया। तो इसका आंसर है दोस्तों केरल। हाल ही में किया गया है तो आप लोगों से पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए, अवनी चतुर्वेदी के बाद दूसरी महिला लड़ाकू विमान पायलट जिसने 17 मार्च 2018 को मिग 21 लड़ाकू विमान को सफलतापूर्वक उड़ाकर इतिहास इतिहास रचा। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डिफेंस का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है भावना कंठ। आप लोगों को यहाँ से कई क्वेश्चन मिलते हैं। कौन सा पायलट उड़ा है? मिग 21। पहली महिला कौन थी? अवनी चतुर्वेदी। सेकंड महिला कौन है? भावना कंठ। उसके बाद देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वर्तमान यूरिया सब्सिडी योजना को बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद भी जारी रखने की मंजूरी प्रदान किस से किस वर्ष तक कर दी है? तो एक ही है 2019 से 2020। दोस्तों हमने ऊपर भी एक योजना पढ़ी थी जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना थी, वो भी बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद मंजूरी मिल गई है और इस योजना को भी मंजूरी मिल गई है। उसमें समय नहीं था पर लेकिन इसमें 2019 से 2020 तक इसे मिल गई है। उसके बाद देखिए, भारत सरकार के गृह मंत्रालय के साथ मिलकर किस कार्यालय ने नागरिक सेवाओं के लिए सिटीजन सर्विस मोबाइल ऐप की शुरुआत की है? तो दोस्तों यह मंत्रालय पूछे जाते हैं, बताइए सिटीजन सर्विस मोबाइल ऐप किस मंत्रालय का है? तो उसमें ऑप्शन होंगे गृह मंत्रालय प्लस मानव अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो। तो यही इसका आंसर होगा, मानव अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो और गृह मंत्रालय ने मिलकर यह ऐप लॉन्च किया है। उसके बाद देखिए 44 क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्रीय पोषण मिशन का शुभारंभ कहाँ से किया गया? तो ये किया गया है राजस्थान के झुंझुनू से। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम का विस्तार कितने जिलों में किया गया है? तो ये किया गया है आपका 640 जिलों में। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री भारतीय दोस्तों यहाँ पर जो ये क्वेश्चन है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम का विस्तार 640 जिलों में किया गया और सबसे पहले ये हरियाणा से शुरू की गई थी। दोस्तों यह योजना हरियाणा से शुरू की गई थी क्योंकि हरियाणा में जो सेक्स रेशो है वो बहुत ही बहुत ही कम है, तो इसलिए वहाँ पर सबसे पहले ये शुरू की गई थी। चलिए उसके बाद प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना पीएमबीजेपी के तहत ऑक्सो बायोडिग्रेडेबल सैनिटरी नैपकिन का शुभारंभ कहाँ पर किया गया? नहीं नहीं, नैपकिन का शुभारंभ किया गया तो इसका नाम है सुविधा। ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए वह रेलवे स्टेशन जिसे आंध्र प्रदेश का पहला अखिल महिला रेलवे स्टेशन बनाने का गौरव प्राप्त हुआ, तो इसका आंसर है चंद्रगिरी स्टेशन तिरुपति। दोस्तों आप लोगों को पता होगा दो स्टेशन माटुंगा और एक और है, उसका भी मेरे नाम याद नहीं आ रहा है, माटुंगा और एक स्टेशन और है। इन दो स्टेशनों को महिलाओं महिलाएँ ही संचालित करती है। यहाँ पर तीसरा स्टेशन भी बन गया है आंध्र प्रदेश का चंद्रगिरी स्टेशन जो तिरुपति में है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए किस राज्य सरकार, वह राज्य सरकार जहाँ की विधानसभा में बजट सत्र के दौरान विधुर पेंशन योजना को लागू करने की घोषणा की गई है? तो इसका आंसर है दोस्तों हरियाणा में ऐसा किया गया है। उसके बाद देखिए जम्मू कश्मीर की में चार नदियाँ जिनको केंद्र सरकार ने हाल ही में राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये कौन सी है? झेलम, चिनाब, सिंधु और रावी। उसके बाद देखिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने किस बॉलीवुड अभिनेता को हाल ही में फिट इंडिया अभियान के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका आंसर है सोनू सूद। उसके बाद देखिए वह राज्य सरकार जहां की कैबिनेट ने मदरसों में हाल ही में एनसीईआरटी पाठ्यक्रम लागू किया, तो इसका आंसर है दोस्तों उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में अब मदरसों में भी एनसीईआरटी पाठ्यक्रम लागू किया जाएगा। भारतीय वन्य जीव कल्याण बोर्ड का मुख्यालय हाल ही में कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है बल्लभगढ़ फरीदाबाद में। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए हाल ही में टोलिंग टोलिंग पायलट परियोजना जितना इस्तेमाल करो उतना भुगतान करो किस हाईवे पर किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों दिल्ली मुंबई नेशनल हाईवे पर। उसके बाद देखिए गुजरात का वह बंदरगाह जिसे पिछले दिनों दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह का नाम दिया गया, तो दोस्तों इसका नाम है कांडला बंदरगाह।
उसके बाद देखिए, राज्यसभा के नियमों में बदलाव हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति ने का गठन किया गया? उप, का गठन उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने हाल ही में किया। तो दोस्तों वी के अग्निहोत्री की अध्यक्षता में राज्यसभा के नियमों में बदलाव के लिए एक समिति का गठन उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने किया है। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्तावनवां क्वेश्चन है, कृषि निवेश में किसानों की सहायता करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा हाल ही में रात बंधु स्कीम शुरू की गई है? दोस्तों रात बंधु स्कीम पूछी जा सकती है, कहाँ शुरू की गई है? तो तेलंगाना। पूछी जा सकती है किससे संबंधित है? तो ये किसानों से संबंधित है और कृषि निवेश से संबंधित है। दोस्तों तेलंगाना में किसानों को, किसानों को 24 घंटे बिजली मुफ्त में देगा। मतलब तेलंगाना ऐसा पहला राज्य है जो किसानों को 24 घंटे बिजली मुफ्त में देगा। उसके बाद देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कुपोषण की समस्या को दूर करने के लिए उनतालीस जिलों में किस नाम से स्वास्थ्य मिशन चलाया जा रहा है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबरी संकल्प अभियान। पूछा जा सकता है सबरी संकल्प अभियान कितने जिलों से चलाया जा रहा है? तो उनतालीस जिलों में चलाया जा रहा है। किससे संबंधित है? तो ये कुपोषण से समस्या से संबंधित है। कहाँ पर चलाया जा रहा है? तो ये उत्तर प्रदेश में चलाया जा रहा है। उसके बाद फिफ्टी नाइनवा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों हम। उत्तर प्रदेश सरकार ने अब तक कक्षा एक से कक्षा बारह तक की शिक्षा से जुड़ी सभी परियोजनाओं को एक ही जगह से चलाने का निर्णय लिया है। शिक्षा अभियान और टीचर एजुकेशन को एक साथ समाहित कर इसे क्या नाम दिया गया है? तो इसे दिया गया है दोस्तों Samagra Shiksha Abhiyan, integrated scheme for school education. तो दोस्तों ये थे आप लोगों के 59 क्वेश्चन, जैसा कि मैंने कहा, बस वरना ये दोस्तों वैसे ये 60 क्वेश्चन है क्योंकि एक क्वेश्चन पर नंबर नहीं डला था, वैसे कोई बात नहीं, पर ये आप लोगों को मैंने बहुत मेहनत करके ये 60 क्वेश्चन बनाए हैं, सभी जगह से इकट्ठे कर कर मैंने आप लोगों की 1 जनवरी 2018 से 10 अक्टूबर 2018 तक की सभी योजनाओं को, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट योजनाओं को बता दिया है। कुछ महत्वपूर्ण, कुछ योजना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होती, तो दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करके बनाई है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें। और दोस्तों आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। आज के लिए इतना ही, बस मैं यही कहना चाहूँगा, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें, बताएं आप लोगों को कहाँ कमी लगी या कैसी लगी वीडियो। तो थैंक यू दोस्तों।